नमस्कार, आप देख रहे हैं next9life और मैं हूं आपके साथ अंकिता मिश्रा। श्रद्धा वालकर के केस में 17 अप्रैल को एक बार फिर से सुनवाई होगी। इस सुनवाई में पुलिस उन सभी सबूतों को रखेगी, उन सभी दलीलों को रखेगी जो aftab को सज़ा दिलवाने के लिए काफ़ी हैं। बताते चले कि जब शुरुआती जांच में पुलिस ने इस पूरे मामले की छानबीन करनी शुरू की थी, aftab से पूछताछ शुरू की, तो उसके बाद aftab ने सबसे पहले पुलिस को भरपूर गुमराह करने की कोशिश की, लेकिन पुलिस ने जैसे जैसे छानबीन आगे बढ़ाई वैसे वैसे aftab ने अपना सच कबूल किया, उसका कबूलनामा सामने आया। हालांकि उससे पहले aftab ने भरपूर कोशिश की थी वो कि वो पुलिस को गुमराह कर सके, हर वो झूठ बता सके जो श्रद्धा वालकर के केस में सबूतों को छिपाने में कारगर साबित होगा। बता दें कि श्रद्धा वालकर के केस में पुलिस ने जब शुरुआती जांच पड़ताल की तो aftab ने बताया कि 22 मई को श्रद्धा उसे छोड़ करके चली गई है। हालांकि 18 मई को ही श्रद्धा इस दुनिया को अलविदा कह चुकी थी। उसके बाद aftab ने बताया कि श्रद्धा अपने साथ अपना फ़ोन लेके गई है, बाकी सामान जो है वो फ्लैट में है। लेकिन जब पुलिस ने लोकेशन की जांच की और फ़ोन रिकॉर्ड जो कॉलिंग है उसकी जांच की, तो उसके बाद पता चला कि फ़ोन की जो लोकेशन है वो घर में बरामद की जा रही है। उसके बाद जब एक बार फिर से बैंक अकाउंट स्टेटमेंट को खंगालने की कोशिश की गई तो बैंक अकाउंट स्टेटमेंट से ऑनलाइन बैंकिंग के जरिए श्रद्धा वालकर के खाते से aftab के खातों में चौवन हज़ार रुपयों की लेन देन की गई। जब श्रद्धा के पास फ़ोन नहीं, जो श्रद्धा के पास जब वो घर से जा चुकी थी तो आखिर श्रद्धा aftab को पैसे क्यों देगी? और अगर श्रद्धा aftab को पैसे दे रही है, इसका मतलब इन दोनों के बीच में जो संपर्क है वो लगातार बना हुआ है। लेकिन फ़ोन की जो लोकेशन है वो मेहरौली का वो घर ही बताई जा रही थी जहां श्रद्धा वालकर रहती थी। ऐसे में पुलिस को शक हो गया कि aftab जो बोल रहा है वो झूठ है और श्रद्धा वालकर का फ़ोन कहीं और नहीं बल्कि aftab के पास ही है। साथ ही बताते चले कि 26 मई को ऑनलाइन चैटिंग के जरिए श्रद्धा के दोस्तों से aftab ने बात करने की कोशिश भी की थी, जिसके बाद पुलिस ने हर उस सबूत को ढूंढ निकाला जो इस केस के लिए काफ़ी कारगर साबित होती। जब aftab को हिरासत में लेकर के एक बार फिर से पुलिस ने पूछताछ करनी शुरू की और उन सवालों को पूछा कि आखिर फ़ोन की लोकेशन श्रद्धा के घर की ही क्यों बताई जा रही है, तब aftab ने अपने सच को कबूला और फिर उस राज से भी पर्दा उठाया जो इस केस के लिए काफ़ी ज़रूरी है। फिलहाल 17 मार्च अप्रैल पैच फिलहाल 17 अप्रैल को इन सभी दलीलों को कोर्ट में रखा जाएगा। देखना ये होगा कि कोर्ट अब 17 अप्रैल को क्या सुनवाई करता है। फिलहाल आज के लिए इतना ही। देखते रहे next9life।